Hello guys, welcome back to my channel Ayushi Shukla drawing. आज हम सभी पाचन ग्रंथियों के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले होता है लार ग्रंथि, जो कि हमारे मुख में पाया जाता है। ये ये तीन प्रकार का होता है, अधोजिह्वा अधोजिह्वा, अधोजंप और कर्पूर। लार ग्रंथि कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। सबसे पहले होता है अधोजिह्वा, फिर होता है अधोजंप और उसके बाद कर्पूर। कर्पूर। लार ग्रंथि भी तीन चीज़ों से मिलकर बने होते हैं। लार एमिलेज, जो कि स्टा लार एमिलेज को टाइलिन भी कहते हैं, जो जिसका कार्य होता है स्टार्च या मंद का पाचन करना, का पाचन करना, स्टार्च या मंद का पाचन करना। फिर होता है लाइसोजाइम, ये इसका कार्य होता है जीवाणुओं का मारना, जीवाणुओं को मारना। फिर उसके बाद होता है जल, मुख की, इसका कार्य होता है मुख के नमी को बनाए रखना और भोजन को निगलने में ये सहायक करता है, भोजन को निगलने में सहायक करता है कौन? जल। और फिर दूसरी ग्रंथि होती है जठर ग्रंथि, जो कि हमारे अमाशय में पाई जाती है। अमाशय कुछ इस प्रकार का होता है। अमाशय की दीवारें तीन विशिष्ट प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बनी होती हैं। सबसे पहला होता है, सबसे पहला होता है मुख कोशिका, जिस जो कि पेप्सिनोजन का निर्माण करता है। पेप्सिनोजन इनएक्टिव रहता है, अर्थात निष्क्रिय रहता है। इसका सक्रिय रूप पेप्सिन होता है, जो कि ऑक्जेंटिक द्वारा निर्माण किया जाता है। ऑक्जेंटिक कोशिका एचसीएल का निर्माण करती है। एचसीएल पेप्सिनोजन को, पेप्सिनोजन जो निष्क्रिय होता है उसका सक्रिय रूप पेप्सिन का निर्माण करता है। कौन? ऑक्जेंटिक कोशिका। और पेप्सिन का काम होता है प्रोटीन का पाचन, और एचसीएल का काम होता है जीवाणुओं को मारना। अब हमें हमारा जठर ग्रंथि अम्लीय होता है और फिर इसलिए इस, इसे अम्ल से सुरक्षा भी चाहिए, तो इसलिए एक कोशिका और होती है श्लेष्मा कोशिका, जो कि श्लेष्मा का निर्माण करता है। ये एक चिपचिपा पदार्थ होता है, चिपचिपा पदार्थ। श्लेष्मा का निर्माण कौन करता है? श्लेष्मा कोशिका। इसका कार्य होता है आमाशय की अम्ल से सुरक्षा करना। और फिर तीसरी ग्रंथि होती है अग्नाशय ग्रंथि, जो कि आमाशय और छोटी आंत के मध्य पाई जाती है। ये दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, जो कि पत्ती के आकार की होती है। मैंने बताया ये दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है।
और फिर छोटी आंत और आमाशय के मध्य पाई जाती है। छोटी आंत के पास अर्थात स्थित होता है। और फिर अग्नाशय, अग्नाशयी रस भी तीन चीज़ों से मिलकर बना होता है। सबसे पहले होता है ट्रिप्सिन, ये भी प्रोटीन का पाचन करता है। प्रोटीन के पाचन का कार्य अग्नाशय रस में कौन करता है? ट्रिप्सिन। फिर लाइपेज, लाइपेज जो होता है वसा का इमल्सीकरण, अर्थात बड़े बड़े वसा के गोले कार गोले को छोटे छोटे वसा के गोले में तोड़ने का काम। और फिर होता है इंसुलिन, जो कि ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल देता है, क्योंकि ग्लूकोज की मात्रा हमारे शरीर में अधिक हो जाएगी तो हमें मधुमेह और शुगर होने का दिक्कत रहता है। फिर आता है चौथी ग्रंथि, यकृत ग्रंथि। यकृत ग्रंथि आगे चल के पित्ताशय का निर्माण करता है, जो कि पित्त रस बनाता है। और ये क्या करता है? भोजन को क्षारीयता प्रदान करता है ताकि अग्नाशय रस काम कर सके, क्योंकि अग्नाशय रस जो होता है वो क्षारीय माध्यम में ही कर सकता है। और फिर यकृत ग्रंथि होता है जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, उसी को हम यकृत ग्रंथि कह देते हैं। सब और फिर दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? अग्नाशय ग्रंथि। पांचवी ग्रंथि होती है आंत्र ग्रंथि। आंत्र ग्रंथि छोटी आंत से मिलकर बनती है आंत्र ग्रंथि। आंत्र ग्रंथि भी छो, हाँ छोटी आंत की दीवारें भी तीन प्रकार की कोशिका कोशिका छोटी दीवार की कोशिका, छोटी आंत की दीवार कोशिकाएँ आंत्र रस का निर्माण करती हैं, जिसमें कार्बोहाइड्रेट होता है। कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में ग्लूकोज में बदल जाता है और फिर उसके बाद होता है प्रोटीन, जो कि अमीनो अम्ल में बदल जाता है। और तीसरा होता है वसा, जो कि वसीय अम्ल में बदल जाता है। धन्यवाद। मैं आशा करती हूँ आपको मेरे चैनल से कुछ ना कुछ नया सीखने को ज़रूर मिलता होगा। धन्यवाद।